सिलेंडर बदलते समय घर में लगी आग दमकल कर्मियों की सूजबू से टला बड़ा हाथसा स्रावस्ती जिले के लच्मन नगर में सुबतर के घर की रसोई में गय सिलेंडर बदलते समय गय सलिके से आग लग गई आग इती तेज से भब की की बाहर भाग कर घरवालों ने अपनी जान बचाई घरवालों की साथ पडोस में रहने वारे लोगों में अफरा तफरी मची रहे लोग दमकल वहन आने से पहले आग को बुजाने के जुगत में लगे रहे प्राप्त जनकारी के मताबिक सोनवा थाना छेतर के लचमन नगर में राजेंदर मिश्रा ने अपने घर में खाली सिलेंडर अटाक कर बरागुआ सिलेंडर लगाया और उसे चक करने के लिए माचिस की तीली जला दी जिसे सिलेंडर से निकली गैस ने आग पकड़ ले इसी तरह युवक और उसके परिवार वालों ने बाहर बाग कर अपनी जान बचाई इस दोरान असपास के लोगों में हरकम मच गया किसी ने इसकी सुचना फायर विवाग को दी मौके पर पहुची दमकल कर्मियों ने रेस्क्यू कर कड़ी मसकत से घंटों बाद आग पर काबू पाया तब जाकर घरवारों के साथ साथ आसपास के रहने वालों लोगों ने रहती सांस ली यद दमकल कर्मियों ने समय रहते आग पर काबू ना पाया होता तो वो भरा हुआ सिलेंडर व्लास्ट हो जाता जिसे काफी जनहानी हो सकती थी गटना मंगलवार सुबा करीब साथ बजे की है जब रसोई में गयस सिलेंडर बदलने के बाद उसे चेक करने के लिए उसमें माचिस की तीली जलाई सिलेंडर बदलते समय गयस का रिशा हुआ और अचानक आग पकड़ ली आग को घर वाले घबरा कर सिलेंडर को घर में छोड़ कर ही बाहर निकल गए गनीमत यह रही कि समय से दमकल करमी पहुझ गया और उनकी सूजबू से सिलेंडर बलास नहीं हुआ और यह बड़ा हासा टल गया तो आपको श्रावस्ती एक्सप्रेस पर श्रावस्ती जिले से बड़ी खबर दिखा रहे है जहां पर घर के अंदर सिलेंडर बदलते समय अचानक रिसाव के चलते आग लग गई हलाकि दमकल करमी की सूजबू से यह बड़ा हासा टल गया और किसी अनुहुनी से बज़ गई बताया जा रहा है कि आग की भब की तेज़ थी कि आज़ पास के पडोस के लोग भी काफी डरे और सहमे हुए थे इसको बुजाने के लिए पाय किये जा रहे थे तब तक दमकल करमी की टीम पहुची है और कड़ी मसक्कित के बाद इस आग पर काबू पाया गया और गये सि दमकल करमीयों की टीम की बड़ी सूजबूच से ये बड़ा हासा होते होते टल गया सुझवा थारा पांपर्दे पांदधे अन्हां कुछ चांदे आइने आइए तो घड़ी आइए जिआए जिए जिब ठोछे, जिए जिए जिद पहुचे